Hey guys, welcome to Success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बिगेस्ट अपडेट है, गुड न्यूज़ है आप सभी आईटीआई स्टूडेंट के लिए। TATA STEEL की तरफ से आईटीआई वालों के लिए बंपर भर्ती रिलीज़ की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप बेशक अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बम्पर वैकेंसी रिलीज़ की गई है। अप्रॉक्सीमेटली पोस्ट के हिसाब से चलोगे तो लगभग लगभग 2000 से भी ज़्यादा कैंडिडेट की यहाँ पर सिलेक्शन होने वाली है, यानी कि 2000 से भी ज़्यादा वैकेंसीज रिलीज़ की गई है ऑल इंडिया लेवल पे। देखिए गाइस, ये वैकेंसी जो रिलीज़ की गई है एक तरह की ट्रेनिंग अप्रेंटिसशिप की है, बट घबराइए नहीं, वैकेंसी रिलीज़ की गई है TATA STEEL की तरफ से, यानी कि जब आप अप्रेंटिसशिप कंप्लीट हो जाएगी आपकी, उसके बाद आपको ऑन रोल पे परमानेंट जॉब्स आपको मिलेगी। TATA STEEL के किसी भी डिवीजन में जो T S T S L बोलते हैं ना, उसी डिपार्टमेंट में, यानी कि TATA STEEL जो लॉन्ग प्रोडक्ट है उसी डिपार्टमेंट में आपको परमानेंट जॉब्स मिलेगी। तो अप्रेंटिसशिप करने के बाद आपको ये नहीं कि गवर्नमेंट जैसा निकाल देगी, ये अप्रेंटिसशिप के बाद आपको जॉब्स प्रोवाइड करेगी। विथ प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं, अलग अलग स्टेट वाइज, अलग अलग individual character wise recruitment release की गई है, नोटिफिकेशन जारी की गई है, तो विद डिटेल के जरिए चर्चा करेंगे। फॉर्म कैसे भरनी है ये भी हम बात करेंगे, तो वीडियोस को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो सके। स्टार्ट करते हैं। इस तरह बेहतरीन रिक्रूटमेंट जॉब पाने के लिए गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियोस को एक लाइक तो बनता है यार, ओके, लाइक ज़रूर करें। तो ये TATA STEEL की ऑफिशियल साइट है। यहाँ पर सबसे पहले ब्रांच देख लो कौन कौन सी डिवीजन से रिक्रूटमेंट आउट की गई है। एक डिवीजन है आपका अप्रेंटिसशिप, देख सकते हैं 2024 एडवर्टाइजमेंट फॉर ईडब्ल्यू या फिर आरआर ऑफ टीएसएल। ये टीएसएल है TATA STEEL लिमिटेड में जो स्टूडेंट है या, या फिर जो जॉब करना चाहते हैं, आपके फादर मदर कोई भी हो जॉब करता हो TATA STEEL, यानी कि वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इसको वाले। बट ऑल इंडियाज़ के अदर स्टेट अप्लाई कर सकते हैं, जैसे ये झारखंड की रिक्रूटमेंट है तो इसमें सेपरेट झारखंड वाले अप्लाई कर सकते हैं। उड़ीसा में वैकेंसी है तो स्पेशली सिर्फ उड़ीसा वाले अप्लाई कर सकते हैं। महाराष्ट्र में रिक्रूटमेंट है, स्पेशली महाराष्ट्र में वैकेंसी अप्लाई कर सकते हैं। और दो रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है पैन इंडिया पे, यानी कि किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं आप। इनमें से सबसे ज़्यादा जो रिक्रूटमेंट में सिलेक्शन होगी ऑलमोस्ट 1000 से भी ज़्यादा, वो आपका झारखंड में होगा, क्योंकि TATA STEEL का जो जन्म हुआ है ना वो जमशेदपुर में झारखंड में हुआ है, और हमारे राज्य में इनका जन्म हुआ है, तो यहीं पर सबसे ज़्यादा रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है। तो सबसे पहले एक एक स्टेट को हम कवर करेंगे, टेंशन लेने का नहीं, सबके बारे में यहाँ पर ऑफिशियल बताऊँगा यहाँ पे। चलिए ऑन करते हैं सबसे पहले झारखंड का। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ आप किस स्टेट से हो, आप अपना स्टेट ज़रूर कमेंट करें और अपना ट्रेड।
तो ओपन किए हैं, सबसे पहले झारखंड का देख सकते हैं। यहाँ पर जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होने वाले हैं, एज देख लो 1 मार्च 2005 से 1 सितंबर 2008 के बीच में। अदरवाइज आप S T S C candidate हैं तो 1 मार्च 2004 से लेकर 1 सितंबर 2008 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। फिजिकल फिटनेस सारे जो भी TATA STEEL में वैकेंसीज आई है सभी में अप्लाई करने के लिए आपकी जो हाइट होगी एक सौ बावन सेंटीमीटर, गर्ल्स के लिए 142 centimetre, expansion of chest 5 centimetre, वजन होगा 45 किलो, फॉर गर्ल्स के लिए यहाँ पर 40 केजी। कलर विजुअल आपका नॉर्मल होना चाहिए। आप जिस भी स्टेट में अप्लाई करेंगे उस स्टेट का डोमिसाइल होना चाहिए। झारखंड में 1000 से ज़्यादा वैकेंसीज होगी तो हमेशा हम ही बोलता हूँ स्टेट ऑफ झारखंड, यानी झारखंड में अप्लाई कर रहे हो तो झारखंड में आपका जो है डोमिसाइल होनी चाहिए, झारखंड डोमिसाइल, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब एक चीज़ का हमेशा ख्याल आता है कि वैकेंसी रिलीज़ की गई एज अप्रेंटिसशिप की, तो इसमें कैसे एलिजिबल होंगे। पहले देख लो guys, allocation of trade and duration of training. देखिए अलग अलग ट्रेड वाइज जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, the candidate is the interview, written test and matriculation marks, यानी जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उसका रिटन टेस्ट भी होगा और मैट्रिकुलेशन मार्क्स के अकॉर्डिंग आपकी पर्सनल इंटरव्यू कंडक्ट कराई जाएगी, उसके बाद ही आपको यहाँ पर सिलेक्शन मिलेगी। अप्रेंटिसशिप के बाद जो ड्यूरेशन रखा गया है मैक्सिमम 2 ईयर की आपकी ड्यूरेशन होगी इंडिविजुअल मॉड्यूल पास मार्क्स के हिसाब से। ओके, उसके बाद जब आपको ट्रेनिंग सक्सेसफुल हो जाएगी तो यहाँ साफ साफ बताया जा रहा है on successful completion of the training and on being successfully awarded the national apprenticeship certificate on clearing the all India trade test, यानी कि AITT जो देती है। In case of vacancy the candidate will be appointment only on roll of TSTSL Tata Steel Technical Service Limited at any location. यानी कि जब आपकी जो भी कैंडिडेट यहाँ पर अप्रेंटिसशिप करोगे तो ऑलमोस्ट लगभग जो भी कैंडिडेट, जैसे कि आप 100% में ऑलमोस्ट 70% ऐसे कैंडिडेट होंगे, ये भी ध्यान रखना TATA STEEL सबको जॉब नहीं देती है। आपका परफॉर्मेंस देखा जाएगा, आपका क्वालिटी देखा देखा जाएगा, आप कैसे यहाँ पर ट्रेनिंग में बिहेवियर है, उसी के अकॉर्डिंग इनकेस इनके अंदर वैकेंसी होती है TSTSL के अंदर तो आपको यहाँ पर जॉब्स मिलेगी। और ये कभी मत समझना कि TATA STEEL है तो आराम से यहाँ पर हमको जॉब परमानेंट मिल जाएगी, तो सबके लिए परमानेंट नहीं होती, मैं फिर भी ये भी बोलता हूँ, लेकिन ये भी चीज़ है कि सबको निकालती भी नहीं है। साफ साफ मेंशन है कि हम कहीं पर जॉब देंगे TSTSL के अंदर, किसी भी लोकेशन में हम जॉब्स प्रोवाइड आपको करेंगे, यानी कि अलॉलेट कर देंगे ट्रेनिंग के बाद। ओके, देखिए इसकी जो फॉर्म है 15 अप्रैल 2024 तक आप फिलअप कर सकते हैं। 15 मार्च से 25 मार्च तक, सॉरी 15 अप्रैल से 25 मार्च तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 8 अप्रैल को एडमिट कार्ड जारी होगा और आपका रिटर्न टेस्ट 15 अप्रैल 2024 को कंडक्ट कराई जाएगी। ओके, तो ये चीज़ें आपको समझ में आएगी। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है जाइए, 25 मार्च से पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना है। फॉर्म से रिलेटेड अगर आप वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। ये रही झारखंड की वैकेंसी। इसी तरह चलिए हम उड़ीसा वाला देखते हैं। तो उड़ीसा वाला भी सेम, सब कुछ सेम चीज़ फॉलो होगा, हर एक चीज़, सिर्फ यहाँ पर स्टेट ऑफ उड़ीसा डोमिसाइल होनी चाहिए। अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे आपका रजिस्ट्रेशन सिर्फ होना चाहिए, तो बेशक आप फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर भी आपको जॉब्स एंड ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। वहीं जो महाराष्ट्र की रिक्रूटमेंट निकाली गई है, तो अगर मैं महाराष्ट्र का देखूं तो यहाँ पर भी अप्लाई करने के लिए स्टेट ऑफ महाराष्ट्र डोमिसाइल होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। आप आईटीआई पास आउट हैं, उसके बाद अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट, और यहाँ पर भी किसी लोकेशंस में आपको जॉब्स देने की जो है TATA STEEL ने बात कही है। टू ईयर की ड्यूरेशंस आपकी ट्रेनिंग रहेगी। इसकी भी फॉर्म है आपका पच्चीस अप्रैल तक, जहाँ से भी हो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, सारी प्रोसेस दी गई है कि कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, देन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करनी है। कुछ डाउट है तो यहाँ पे फ़ोन नंबर वगैरह दी गई है, आप डायरेक्टली बातचीत भी कर सकते हैं। एडमिट का डाउनलोड करने का भी लिंक दिया गया है। चलिए बातें हैं अदर स्टेट पे। अदर स्टेट को कैसे अप्लाई करना है इस पर हम डिस्कस करते हैं। तो ये जो वैकेंसीज है, जैसे कि ये सेम रिक्रूटमेंट है, यहाँ पर आपको कहीं भी नज़र नहीं जाएगी कि आप किसी स्टेट का डोमिसाइल होना चाहिए। आप कहीं से भी हो, अदर स्टेट से, किसी भी स्टेट से आप बिल्कुल इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सेम चीज़ें रहेगी। एक मार्च दो हज़ार पाँच से लेकर एक मार्च दो हज़ार आठ तक आपकी एज होनी चाहिए, इसके बीच में डेट ऑफ बर्थ, और एक साल का रिजर्वेशन मिलता है एस टी सी वालों के लिए। देन हाइट सबका सेम रहेगा जो कि मैंने आपको बताई है। स्टाइपेंड वगैरह नाइनटीन सिक्सटी वन जो आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, अप्रेंटिसशिप एक्ट उसी के हिसाब से फॉलो करती है। दो साल की ट्रेनिंग, इसको भी ट्रेनिंग करने के बाद किसी भी स्टेट में या फिर इनके लोकेशंस में शिफ्ट आपको किया जाएगा जॉब्स के लिए। और ये फॉर्म ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो जो दो दोनों पैन इंडिया की बेस पे जो फॉर्म है, ये दोनों आ, ये एक ये और ये ये दोनों ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उड़ीसा वाला फॉर्म उड़ीसा वाला भरेंगे, झारखंड वाला झारखंड वाला भरेंगे, महाराष्ट्र वाला महाराष्ट्र वाला भरेंगे। और ये जो रिक्रूटमेंट ऊपर वाला दिखाई दे रहा है वो टीएसएल TATA STEEL में आपका कोई फादर मदर ब्रदर कोई भी है तो वो कैंडिडेट अप्लाई करोगे आप। ओके, फॉर्म कैसे भरनी है, एप्लीकेशन में आना है। एप्लीकेशन में आते ही आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन एंड एप्लीकेशन फॉर्म। तो आप जिसमें अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आपको रजिस्ट्रेशन में आप ओपन करते हो, उसके बाद एप्लीकेशन की प्रोसेसर आपकी रजिस्ट्रेशन की शुरुआत हो जाएगी। जैसे यहाँ पर टोटली फिलअप करना होगा, बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ओटीपी वगैरह सारी चीज़ें फिलअप करने के बाद ही आप सबमिट कर सकते हैं। इसको करने के बाद आपको यहाँ पर अप्रेंटिसशिप पे लॉगिन करके अप्लाई करना होगा। यहाँ पर जैसे ही रजिस्ट्रेशन करोगे तो लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगी। उसके बाद इसको लॉगिन करके आप अपनी रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। ओके डिटेल्स, ओके गाइस, तो सारी चीज़ें मैंने बताई है, फॉर्म कैसे भरनी है, विद फॉर्म फिलअप करने की फुल प्रोसेस की वीडियो अगर आप चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं टोटली आपको एडुलक्स चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। एडुलक्स Success dilip का पार्ट है एडुलक्स इंजीनियरिंग, तो इसको सब्सक्राइब कर लें, आपको मिल जाएगी यूट्यूब चैनल पे, उस पर भी बेहतरीन जॉब्स की अपडेट मिलती रहती है। ओके गाइस, मौका मत छोड़ना, अप्रेंटिसशिप के बाद आपको जॉब्स मिलेगी। TATA STEEL ने टोटली कहा है, और हमेशा याद रखना TATA STEEL के बाद अप्रेंटिसशिप के बाद जॉब्स मिलती ही मिलती है। ओके, तो होपफुली सारी चीज़ें मैंने बताई है। कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, जब फॉर्म भरोगे तो सारे ट्रेड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो टेंशन ना लें। ऑलमोस्ट सारे ट्रेड के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल होते हैं। वीडियो यूजफुल लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।